दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करेंगे iatlis के बारे में। iatlis के बारे में हम बात करें, डायरेक्टली ये आपके सिलेबस में नहीं दे रखा, अगर आप सिलेबस में देखेंगे तो ये आपको नहीं मिलेगा, लेकिन ये आपका जो IASLIC अपन ने पढ़ा था तो उससे रिलेटेड ये टॉपिक है। काफ़ी बार यहाँ पे एग्जाम्स में अगर आपका पैटर्न है एग्जाम का काफ़ी थोड़ा टफ टाइप का है या फिर मॉडरेट टाइप का है तो यहाँ से एक या दो क्वेश्चन आपको बनने की संभावना रहती है, तो उसकी भी अपन चर्चा कर लेते हैं। देखिए, iatlis का पूरा नाम यहाँ पे जो होता है वो Indian association of the teacher of librarian and information science इसका पूरा नाम होता है। वापस से रिपीट कर देता हूँ, IATLIS, इसको शॉर्ट में अपन iatlis कहते हैं। तो इसका पूरा नाम Indian association of teachers of library and information science इसका पूरा नाम होता है। यहाँ पे इसका गठन को लेकर हम बात करें तो इसका गठन जो है पंजाब के पटियाला में इसका गठन किया गया, जो कि 10 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में लागू किया गया। तो आपको कोई पूछे iatlis की स्थापना कब हुई तो आपको उन्नीस सौ उनहत्तर में बतानी है, और कहाँ पे हुई तो पंजाब के पटियाला में इसकी स्थापना की गई थी। बेसिकली यहाँ पे इसकी स्थापना को लेकर हम बात करें तो ये अक्टूबर 1960 में दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आयोजित यूनेस्को द्वारा क्षेत्रीय संगोष्ठी के दौरान पुस्तकालय शिक्षकों को एक संघ की स्थापना करने का विचार सूझा कि किस प्रकार से यहाँ पे पुस्तकालय शिक्षकों का एक संघ हो जिसके अंदर वो अपने सामान्य जो, जो चीज़ें हैं, सामान्य जो विचार है वो रख सके। तो उसके लिए एक संघ की स्थापना इनके द्वारा की गई, जिसे हम यहाँ पे iatlis कहते हैं। ये बेसिकली जो पुस्तकालय से संबंधित जो टीचर हैं उनका एक प्लेटफॉर्म है। उसके बाद उद्देश्यों को लेकर हम बात करें तो उद्देश्य इसके सबसे ज़्यादा उद्देश्य रहे हैं वो पुस्तकालय, साथ ही सूचना विज्ञान में अनुसंधान और शिक्षा को बढ़ावा देना है कि किस प्रकार से पुस्तकालय के अंदर हम शिक्षा को बढ़ा सकते हैं, उसकी सूचनाओं का अनुसंधानिक रूप से हम कार्य आगे प्रगति कर सकते हैं। अपने विचारों का आदान प्रदान को भी बढ़ाने का कार्य इसके द्वारा किया गया है। साथ ही शिक्षा में पर पुस्तकों पत्रिकाएँ जो हैं उनको भी यहाँ पे बढ़ावा इसके द्वारा दिया गया है। साथ ही शिक्षकों के प्रशिक्षण को भी यहाँ पे इसमें बढ़ावा मिलता है ताकि उनको अच्छी से अच्छी जो ऑनलाइन माध्यम है पुस्तक का, अलग प्रकार के जो हाल ही में जो आधुनिक जो शिक्षा का यहाँ पे महत्व है वो यहाँ पे उनको जानकारी मिल सके। शिक्षकों के कल्याण को लेकर भी इस संस्था का मुख्य उद्देश्य रहता है। अब हम बात करते हैं इसके द्वारा जो मुख्य प्रकाशन किए जाते हैं, तो ये एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे जाते हैं। तो इसके प्रकाशन के द्वारा iatlis के द्वारा जो प्रकाशन किया जाता है वो यहाँ पे journal of library education and research यानी कि IJLER इसका पूरा नाम होता है। IJLER जो पूरा नाम है ये इटली इटली से journal of library education and research इसका पूरा नाम होता है। ये त्रिमासिक यानी क्वार्टरली इसको रिलीज यहाँ पे प्रकाशन किया जाता है। उसके बाद अवार्ड को लेके हम बात करें तो सबसे पहले मोतीवाला जो अवार्ड है वो यहाँ पे बेस्ट टीचर के लिए दिया जाता है iatlis के द्वारा। उसके बाद iatlis के द्वारा एम वी जो मिस्टर रत्ना लक्ष्मण राय जो है वो भी अवार्ड इसके द्वारा दिया जाता है बेस्ट वुमेन एलाइस अवार्ड के रूप में। उसके बाद iatlis के द्वारा professor S P Narang research promotions award दिए जाते हैं। उसके बाद iatlis के द्वारा प्रोफेसर जोगिंद्र सिंह जो रामदेव रामदेव है उसके द्वारा भी ये अवार्ड भी iatlis के द्वारा दिया जाता है। iatlis का पहला अध्यक्ष जो है प्रोफेसर बशीरुद्दीन थे, जो प्रेजेंट में हाल ही में जगतार सिंह यहाँ पे हाल ही में इसके अध्यक्ष हैं। साथ ही यहाँ पे पहले महासचिव की बात करें पी एन कोला इसके पहले महासचिव थे, लेकिन अब यहाँ पे हम बात करें प्रेजेंट में तो डॉक्टर खुशप्रीत सिंह बार जो है बरार जो हैं वो हाल ही में इसके महासचिव हैं। iatlis के द्वारा कॉन्फ्रेंस को लेकर हम बात करते हैं तो iatlis की कॉन्फ्रेंस अड़तीसवीं कॉन्फ्रेंस जो है वो 2022 में की गई थी। लेकिन अभी हम लेटेस्ट की बात करें जिसमें 39 यानी कि 39वीं जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है वो यहाँ पे 16 से 17 नवंबर के बीच में 2023 में इसका जो सेमिनार है, इसकी जो कॉन्फ्रेंस है, इसका आयोजन किया गया था। इसकी थीम के बारे में हम बात करें तो restructuring L I S education in India future N E P 2020 इसकी जो थीम है। और बेसिकली ये सुखाड़िया जो यूनिवर्सिटी है उसके अंदर उदयपुर में इसकी जो आयोजन है वो किया गया था, तो ये आप याद रख लीजिएगा। तो ये हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट लाइब्रेरीज थी जिसमें पहले अपन ने बात की iatlis के बारे में। तो iatlis भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में अगर आपका पेपर थोड़ा टफ टाइप का बनता है तो यहाँ से क्वेश्चन जेन्युइन है कि यहाँ से एग्जामिनर क्वेश्चन निकाल सकता है। तो दोस्तों ये हमारे पास में आज की जो नई एक के संस्था के बारे में अपनी चर्चा की। दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you, धन्यवाद।